तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के तरफ से 97 एडिशनल तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर टेंडर जारी किया गया है। और दोस्तों, ये जो टेंडर है ये एक तरफ जहां पे काफी बड़ा खबर बना हुआ है, तो वहीं पे इसके साथ साथ अब तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को लेकर भी एक बड़ा खबर आ रहा है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि नेक्स्ट जनरेशन के तेजस मार्क टू मतलब मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को लेकर भी अभी से ही तैयारी शुरू कर दिया गया है और इंडियन एयरफोर्स कितने एयरक्राफ्टों को खरीदेगा उसे लेकर भी इंडियन एयरफोर्स की तरफ से अपने तैयारी को संपूर्ण किया जा रहा है। अब दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ से जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को बनाया जा रहा है, असल में ये जो एयरक्राफ्ट है ये लाइट कॉम्बैट कैटेगरी का नहीं है, बल्कि ये मीडियम वेट कैटेगरी का एयरक्राफ्ट है जो कि करीब करीब साढ़े सत्रह टन का वजन का है। वहीं पे आप लोगों को ये भी बता दूं कि फिलहाल इन एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को तैयार किया जा रहा है और कुछ मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक साल 2025 के अंत से पहले इन प्रोटोटाइपों के फर्स्ट फ्लाइट को भी अंजाम दिया जाएगा, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इस साल के अंत तक इन एयरक्राफ्टों का पहला प्रोटोटाइप तैयार हो जाएगा और रोल आउट भी होगा। तो वहीं पे इन एयरक्राफ्टों के सहारे इंडियन एयरफोर्स के ताकत में कई गुना बढ़ोतरी आने वाला है, क्योंकि ये जो एयरक्राफ्ट है ये स्वदेशी एयरक्राफ्ट होने के साथ साथ टेक्नोलॉजिकली सुपीरियर और कई तरीके के एडवांस फीचर्स के साथ होगा। और इन एयरक्राफ्टों में पहले के तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के मुकाबले में अधिक सोफिस्टिकेटेड कंपोनेंट के साथ साथ अधिक हथियार और अधिक रेंज भी होगा। और दोस्तों, हाल ही के कुछ रिपोर्टों में इन एयरक्राफ्टों के ऑर्डर को लेकर दावा किया गया है कि इंडियन एयरफोर्स के तरफ से कम से कम ऐसे 108 यूनिट के एयरक्राफ्टों को पहले इनिशियल बैच में खरीदने को लेकर अपना तैयारी किया जा रहा है। मतलब हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को जैसे भी हो 108 एयरक्राफ्टों को निर्माण करने को लेकर अनुमति मिलेगा, जबकि वहीं पे रिपोर्टों के मुताबिक ये जो संख्या है ये और बढ़ सकता है और करीब करीब 200 के आसपास जा सकता है, जो कि करीब करीब 10 स्क्वाड्रन एयरक्राफ्ट होता है। और एयरक्राफ्टों के जो प्रोडक्शन है वो शायद साल 2030 के आसपास शुरू कर दिया जाएगा। और दोस्तों, हाल ही के कुछ मीडिया रिपोर्टों में एयरक्राफ्टों के प्रोटोटाइपों को लेकर भी दावा किया गया है कि जो पहला प्रोटोटाइप के असेंबली का काम चल रहा है उसका विंग असेंबली संपूर्ण हो चुका है और जो फाइनल असेंबली है वो साल 2024 के अंत तक शायद संपूर्ण हो जाए। और अगर ऐसा होता है तो साल 2025 के अंत तक इन एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट का संभावनाएं हैं, लेकिन अगर थोड़ा बहुत डिले भी होता है तो भी साल 2024 के पहले कुछ महीनों के अंदर इन एयरक्राफ्टों के फर्स्ट फ्लाइट को अंजाम दिया जाएगा। और दोस्तों, ये जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है ये इंडियन एयरफोर्स का one of the most awaited aircraft है, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों के सहारे इंडियन एयरफोर्स के एक समय के सबसे ताकतवर तरीन कहे जाने वाले एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जाना है। रिपोर्टों के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के बेड़े के मिग 29, मिराज 2000 और जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट का जिम्मेदारी ये Tejas mark two medium weight fighter एयरक्राफ्टों के पास ही है। और आप लोगों को पता होगा कि 1990 के दशक में मिराज और मिग 29 एयरक्राफ्टों को इंडिया के सबसे ताकतवर तरीन एयरक्राफ्टों के रूप में देखा जाता था। हालांकि वहीं पे कुछ रिपोर्टों के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के कुछ जैगुआर एयरक्राफ्ट और मिग 21, मिग 23 और मिग 27 जैसे एयरक्राफ्टों के रिप्लेसमेंट तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के सहारे किया जाएगा। जबकि दोस्तों, अगर कम से कम तेजस मार्क टू के 10 स्क्वाड्रन एयरक्राफ्टों को इंडियन एयरफोर्स की तरफ से खरीदा जा रहा है तो नो डाउट इन एयरक्राफ्टों का उपयोग करके जैगुआर जैसे एयरक्राफ्टों को भी रिप्लेस किया जाएगा, क्योंकि इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में फिलहाल 3 स्क्वाड्रन मिग 29 और करीब करीब 3 स्क्वाड्रन मिराज 2000 जैसे एयरक्राफ्ट है और अगर 10 स्क्वाड्रन तेजस मार्क टू खरीदा जाता है तो कम से कम इसके सहारे चार स्क्वाड्रन जैगुआर एयरक्राफ्टों को भी रिप्लेस किया जाएगा। और इंडियन एयरफोर्स में फ़िलहाल जैगुआर एयरक्राफ्टों का संख्या करीब करीब छह स्क्वाड्रन है, जिसका दूसरा मतलब ये भी है कि कुछ एयरक्राफ्टों को शायद तेजस मार्क वन ए एयरक्राफ्टों के द्वारा भी रिप्लेस किया जाए। वहीं पे दोस्तों मिराज 2000 और मिग 29 एयरक्राफ्टों को लेकर जो खबर आ रहा है उसके मुताबिक मिराज 2000 एयरक्राफ्टों को तो साल 2035 से रिटायर किया जाएगा ही, लेकिन मिग 29 एयरक्राफ्टों का फ़िलहाल सर्विस लाइफ को एक्सटेंड किया जा रहा है, जिसे देखते हुए यही लग रहा है कि शायद साल 2035 तक मिग 29 एयरक्राफ्टों का भी उपयोग किया जाए और उसके बाद ही इन एयरक्राफ्टों को रिप्लेस किया जाए। जबकि जैगुआर एयरक्राफ्टों को शायद बहुत जल्द ही रिटायर किया जाएगा, जिनमें ये जो 97 एडिशनल Tejas mark one A एयरक्राफ्टों खरीदा जा रहा है, उसके सहारे एक फ़ेज़ में कुछ जैगुआर एयरक्राफ्टों को जहाँ पे रिटायर किया जाएगा तो वहीं पे साल 2030 से जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का प्रोडक्शन शुरू होगा, शायद उन एयरक्राफ्टों के पहले बैच के द्वारा बाकी के जैगुआर एयरक्राफ्टों को रिटायर किया जाए। पर दोस्तों एटलीस्ट ये साफ़ हो चुका है कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ़ से काफ़ी बड़े मात्रा में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को खरीदा जाएगा और ये जो एयरक्राफ्ट है, ये असल में आने वाले समय में इंडियन एयरफोर्स में काफ़ी बड़ा भूमिका निभाएगा। वहीं पे दोस्तों, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा तेजस मार्क वन और मार्क वन ए एयरक्राफ्टों को जिस तरीके से एक्सपोर्ट मार्केट में उतारा गया है, उसे देखते हुए भी यही लग रहा है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को भी हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा इसी तर्ज पे एक्सपोर्ट मार्केट में उतारा जाएगा और अगर एक या दो एक्सपोर्ट ऑर्डर इन एयरक्राफ्टों को लेकर मिल जाता है, तब भी इन एयरक्राफ्टों का जो प्रोडक्शन है वो काफ़ी बड़े मात्रा में इंडिया में होगा। हालाँकि एक्सपेक्टेशन तो ये है कि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का जो एक्सपोर्ट ऑर्डर है वो काफ़ी अधिक होगा, क्योंकि कई सारे ऐसे देश है जो कि मिग ट्वेंटी जैसे एयरक्राफ्टों को आने वाले समय में रिटायर्ड करना चाहता है और मिग ट्वेंटी एयरक्राफ्टों के बराबर के एयरक्राफ्ट के रूप में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को देखा जा रहा है और टेक्नोलॉजिकली ये एयरक्राफ्ट सुपीरियर होने के साथ साथ एक तरीके से कॉस्ट एफिशिएंट एयरक्राफ्ट भी है। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे Indian air force Tejas mark one A एयरक्राफ्टों के ऑर्डर के बाद तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को लेकर अपना तैयारी कर रहा है तो वहीं पे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के तरफ़ से भी तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को और उन्नत करने को लेकर अपना तैयारी किया जा रहा है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड अपने खुद के द्वारा बनाया हुआ I R S T मतलब इंफ्रारेड सर्च एंड ट्रैकिंग सिस्टमों को तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में इंटीग्रेट करके इसका ट्रायल करेगा। मतलब जब तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का टेस्टिंग चलेगा, तब उसमें स्वदेशी निर्मित I R S T systems का इस्तेमाल होगा। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक जो आने वाले समय के तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों का प्रोग्राम है, वो अब अपने और एक पड़ाव को कंप्लीट कर चुका है, क्योंकि इन एयरक्राफ्टों में स्वदेशी निर्मित I R S T सिस्टमों को लगा के ही इसके टेस्टिंग को अंजाम दिया जाएगा। और इसके बारे में असल में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के एक टेंडर डॉक्यूमेंट में जानकारी दिया गया है और दावा किया जा रहा है कि ये जो I R S T system इसमें इंटीग्रेट किया जाएगा, असल में ये स्वदेशी तरीके से defence research and development organisation के तरफ़ से डेवलप किया जा रहा है। और दोस्तों, आप लोगों को पता ही होगा कि I R S T system next generation के एयरक्राफ्टों के लिए कितना क्रूशियल होता है और किस तरीके से ये एयरक्राफ्टों की क्षमता को वृद्धि करता है। हालाँकि दोस्तों, रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये जो I R S T system है, इसका जो इनिशियल टेस्ट है वो असल में इंडियन एयरफोर्स के twin seated jet trainer aircraft Hawk 800 एयरक्राफ्टों में किया जाएगा, जो कि पहले उत्तम active electronical scan array radar के टेस्टिंग में भी उपयोग किया जा चुका है।
और आप लोगों को ये भी जान के रखना चाहिए कि ये जो उत्तम active electronical scan array radar है, ये असल में तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के और एक क्रूशियल कंपोनेंट है। मतलब दोस्तों, जब तक तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों में ये आईआरएसटी सिस्टमों को इंटीग्रेट करके टेस्ट शुरू नहीं किया जाता है, उससे पहले इन सिस्टमों के परफॉर्मेंस को जांचने के लिए हॉक 800 सीरीज के एयरक्राफ्टों में इन्हें टेस्ट किया जाएगा। अब दोस्तों, ये जो आईआरएसटी सिस्टम है, इसे लेके कई तरीके के बातों को रखा जा रहा है, जिनमें सबसे पहला तो ये है कि ये सिस्टम तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को एक पैसिव ऑपरेशन देगा। ट्रेडिशनल एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होने वाले रेडारों के विपरीत ये जो आईआरएसटी सिस्टम है, ये एक पैसिव ऑपरेशनल कैपेबिलिटी प्रोवाइड करता है, जो कि दुश्मन के डिटेक्शन से इन एयरक्राफ्टों को बचा सकता है। ऊपर से आईआरएसटी सिस्टमों का उपयोग करके काफी स्टेल्थी एयरक्राफ्टों को भी डिटेक्ट किया जा सकता है, जबकि तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के जो रेडार सिग्नेचर है उससे भी कम किया जाएगा। इवन इन सिस्टमों के द्वारा एक लॉन्ग रेंज डिटेक्शन कैपेबिलिटी भी तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को मिलेगा। बेसिकली दोस्तों, आईआरएसटी सिस्टम हीट सिग्नेचरों को डिटेक्ट करता है और अन्य एयरक्राफ्टों से निकलने वाले हीट सिग्नेचरों को ये काफी लंबे दूरी से ही डिटेक्ट कर सकता है। इवन इसके अलावा एक वाइड स्कैन वॉल्यूम भी आईआरएसटी सिस्टमों के बदौलत इन एयरक्राफ्टों को मिलेगा। और आप लोगों को बता दूं, इन सिस्टमों के सहारे तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों के पायलट काफी बड़े क्षेत्र में अपने सर्च के काम को अंजाम दे सकेंगे। इवन इसके अलावा एक सिलेक्टिव फील्ड व्यू भी आईआरएसटी सिस्टमों के द्वारा हासिल किया जा सकता है, मतलब पायलट इन सिस्टमों को अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकता है, जो कि स्पेसिफिक इंटरेस्ट वाले टारगेटों को ही फोकस करेगा। इवन इसके अलावा रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो आईआरएसटी सिस्टम है लॉन्ग रेंज में भी टारगेटों को स्कैन कर सकेगा और इवन नेविगेशन में भी ये मदद करेगा, खास करके ग्राउंड में स्थित नेविगेशन इक्विपमेंटों के साथ समानताएं बरकरार रखते हुए आईआरएसटी सिस्टमों को इस्तेमाल किया जा सकेगा। आईआरएसटी सिस्टमों के बदौलत जो तेजस मार्क टू एयरक्राफ्ट है, ये असल में अलग अलग टाइप के और अलग अलग वैरायटी के ही टारगेटों को डिटेक्ट करने में सक्षम नहीं होगा, बल्कि एक साथ आप कह सकते हैं कि मल्टीपल टारगेटों को भी ये डिटेक्ट कर सकेगा। इवन दोस्तों, इसके अलावा रिपोर्टों में ये भी दावा किया जा रहा है कि ये जो आईआरएसटी सिस्टम है ये पैसिव रेंजिंग में भी काम करेगा, मतलब पैसिव तरीके से दुश्मन के टारगेटों को एंगेज करने में भी मदद कर सकेगा। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो आईआरएसटी सिस्टम असल में रेडारों के जैसे ही काम करता है, लेकिन रेडारों से जहां पे दुश्मन को एयरक्राफ्टों के बारे में पता चलता है तो वहीं पे आईआरएसटी सिस्टम एयरक्राफ्टों को दुश्मन के रेडारों से छुपा के भी रखता है और दुश्मन के स्टेल्थ ऑब्जेक्टों को भी डिटेक्ट करने में मदद करता है। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो आईआरएसटी सिस्टम है ये भारत को कितना हद तक मजबूत करेगा? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।